Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। पिछली क्लास में क्या पढ़ा था हमने? Sitting arrangement और Puzzle पढ़ा था, ठीक है। ये सीरीज़ हमारी चलती जाएगी। मैंने आप लोग को क्या बताया था कि इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं Sitting Arrangement से और Puzzle से, ठीक है। फिर हमने क्या स्टार्ट किया था, हमने स्टार्ट किया था सर्कल वाले क्वेश्चन, ठीक है। सर्कल वाले क्वेश्चन हमने स्टार्ट कर दिया था। सर्कल पे मैंने आप लोग को बताया था कि तीन तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक रहता है हमारा इनसाइड, एक रहता है हमारा आउटसाइड, एक केंद्र की तरफ, एक केंद्र के बाहर की तरफ, और एक रहता है हमारा इनसाइड प्लस आउटसाइड, ठीक है। इन दोनों का मिक्सचर रहता है, ठीक है। ये मैंने बताया था। फिर हमने क्या किया था, इनसाइड वाले क्वेश्चन का डिस्कशन किया था और मैंने एक होमवर्क दिया था, ठीक है। इस होमवर्क को मैं आज करवाऊंगी और आज क्या पढ़ेंगे हम, आउटसाइड वाला क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है। और मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था मोस्टली आठ लोगों का ही पूछा जाता है, ठीक है। छः का पूछा जाएगा तो हम ऐसे बना लेंगे, ठीक है। आठ लोगों का ही पूछा जाता है तो आठ लोगों के में हम ऐसा डायग्राम बनाते हैं। इन साइड पूछेगा जब भी तो हम क्या बोलेंगे, इन साइड पे यहाँ पे है सेंटर की तरफ है, ठीक है। ये हमारा सेंटर रहता है, ये इन साइड केंद्र की तरफ। अगर केंद्र के बाहर की तरफ मतलब बाहर की तरफ देख रहा है, ठीक है। जब भी केंद्र की तरफ बोलेगा, इन साइड बोलेगा तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जब भी केंद्र के बाहर की तरफ बोलेगा तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अगर केंद्र की तरफ है तो इसका ये वाला साइड क्या हो जाएगा, राइट साइड, ये वाला साइड क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड, ठीक है। और क्या बताया था मैंने, केंद्र के बाहर की ओर देख रहा है, आउटसाइड देख रहा है तो ये वाला साइड हो जाएगा राइट साइड और ये वाला साइड हो जाएगा लेफ्ट साइड, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। और हमने क्या किया था, अगर बोलेगा कि ए और बी के बीच में दो व्यक्ति हैं तो ए एक दो बी यहाँ भी आ सकता है, एक दो बी यहाँ भी आ सकता है। ए के राइट साइड पे अगर केंद्र की तरफ देख रहा है ए, तो ए के राइट साइड पे दो व्यक्ति है, मतलब ए ए के राइट साइड पे ए और बी में दो व्यक्ति हैं, मतलब एक दो, ये वाला सही हो जाएगा। ए के लेफ्ट साइड से बोलेगा तो ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। और क्या बताया था मैंने, और बताया था कि हु और इज़ का, ठीक है, हु और सॉरी हु और एंड का बताया था मैंने। हु लिखा रहेगा तो इसके जस्ट पहले वाले के लिए, एंड लिखा रहेगा तो उसके भी पहले वाले के लिए, ठीक है। और क्या बताया था, ए बी के अपोजिट है, मतलब ए क्या है यहाँ बी के अपोजिट आ जाएगा, ठीक है। हमने क्या बोला, हु और एंड का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था। ए और बी लिखा हुआ है, ठीक है। बी के बाद में हु लिखा रहेगा तो ये इसके लिए यूज़ हुआ है। बी के बाद में अगर एंड लिखा रहेगा तो ये किसके लिए यूज़ हुआ है, ए के लिए। और कुछ भी नहीं दिया रहेगा, डायरेक्ट कॉमा के बाद कुछ लिख देगा या फिर डायरेक्ट कुछ लिख देगा, मतलब वो भी ए के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है। और क्या बोला था मैंने, A is opposite of B मतलब ए कहीं पे भी रहे, ए और बी आमने सामने रहेंगे, ठीक है। विपरीत बोल देगा मतलब आमने सामने है। अगर डायरेक्शन विपरीत बोल देगा मतलब अपोजिट डायरेक्शन बोल देगा तो सिर्फ अपोजिट बोलेगा मतलब ये क्या है, आमने सामने है, ठीक है, कहीं पे भी हो सकते हैं। अगर अपोजिट डायरेक्शन बोल देगा तो क्या रहेगा, अगर ये केंद्र की ओर ए देख रहा है तो बी क्या रहेगा, ये केंद्र है, ये केंद्र की तरफ देख रहा है तो बी क्या देखेगा, केंद्र से बाहर की तरफ देखेगा, ठीक है। अगर केंद्र के बाहर ए देख रहा है तो बी क्या देखेगा, केंद्र की तरफ देखेगा, ठीक है। मतलब A is opposite direction of B बोलेगा मतलब ए अगर इनसाइड है तो बी क्या रहेगा, आउटसाइड, बी अगर इनसाइड है तो ए क्या रहेगा, आउटसाइड, ठीक है। अपोजिट डायरेक्शन और अपोजिट का कॉन्सेप्ट हमने सीखा था, इतनी बातें समझ में आ चुकी होगी। ये मैंने कल आप लोग को बहुत डिटेल में पढ़ा दिया था, ठीक है, और हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक क्वेश्चन जो मैंने होमवर्क दिया था उसको क्या करेंगे, सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया था उसको हम सॉल्व करेंगे और आउटसाइड का क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। ये रहा HINDI में, ठीक है, HINDI में आप लोगों ने पढ़ लिया होगा मुझे उम्मीद है, और इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश की होगी, ठीक है। ये HINDI पे रहा, हम चलते हैं इंग्लिश की तरफ, ठीक है। इंग्लिश से ही हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, मैं आप लोग को बोल के HINDI में पूरा समझाऊंगी, ठीक है। ये रहा इंग्लिश में, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम क्या करते हैं, स्टार्ट करना करते हैं, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा है, एट फ्रेंड्स हैं, ठीक है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगी, आठ मेंबर ऐसे बना लूँगी, ठीक है। ये मेरा सेंटर है, ठीक है, ये आठ मेंबर मैंने बना लिया। अब क्या बोल रहा है, एट फ्रेंड्स कौन कौन से, A B C D E F G H, ठीक है। Are sitting around a circular table, ठीक है, सर्कुलर टेबल में बैठ गए हैं। फेसिंग टुवर्ड्स दी सेंटर, मतलब फेस कहाँ है, सेंटर की तरफ है, मतलब केंद्र की ओर देख रहे हैं इन लोग, ठीक है, केंद्र की ओर देख रहे हैं, सभी के सभी क्या देख रहे हैं, केंद्र की ओर देख रहे हैं। देयर आर फोर फीमेल्स। अब यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन दे दी गई कि यहाँ पे क्या है, चार क्या है, फीमेल है। तो जब चार फीमेल है तो और कितने व्यक्ति बचे, आठ, आठ, आठ व्यक्ति हैं टोटल, चार क्या हो गए, फीमेल हो गए, तो चार क्या बचे मेरे, मेल मेंबर बचे, ठीक है। चार, आठ व्यक्ति थे, चार फीमेल मेंबर है, तो चार क्या हो गए, मेल मेंबर हो गए, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and they are not neighbour of each other. क्या बोल रहा है कि ये जो फीमेल है वो क्या है, नेबर नहीं है फीमेल की, मतलब फीमेल के बाजू पे, यहाँ पे कोई फीमेल बैठी होगी तो इसके बाजू पे फीमेल नहीं आएंगी, ठीक है। यहाँ पे जब कोई एक फीमेल है तो वो किसी दूसरे फीमेल की नेबर नहीं है। तो इस लाइन से मैं क्या लगा सकती हूँ, अपना दिमाग क्या चला सकती हूँ मैं, कि अगर कोई फीमेल है तो इसके बाजू पे कोई फीमेल नहीं आएंगी दोनों साइड पे, तो कौन आ जाएगा, मेल मेंबर, ठीक है। फिर मेल के बाजू में फीमेल आ गई तो फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, मेल मेंबर, फिर फीमेल, फिर मेल, फिर फीमेल, फिर मेल, ठीक है, ऐसा चलेगा। कैसे पता चला, ये कोई भी दो फीमेल एक साथ नहीं आ सकती, ठीक है, नेबर नहीं है क्योंकि वो तो अलग अलग ही रहेंगे एक एक गैप में, तो बचे हुए क्या रहेंगे हमारे, ये एक एक गैप पे रहेंगे सारी फीमेल, तो बचे हुए क्या रहे, मेल मेंबर रहे, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई।
चार फीमेल थी, चार मेल थी, ठीक है, चार फीमेल थी, चार मेल थे, ठीक है। ये सेंटर की ओर देख रहे हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, D seat second left of B. अब मैं क्या यहाँ से स्टार्ट कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकती हूँ। जहाँ भी मुझे दिख गया, कोई दो बंदे दिख गए, उनका लेफ्ट और राइट अगर मुझे पता चल गया तो मैं डेफिनेटली स्टार्ट कर सकती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, कहाँ पे लेफ्ट राइट वगैरह लिखा है और कहाँ पे कोई दो मेंबर का पूरा डिटेल में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, ठीक है। D sit second left of B लिखा है, डी क्या है, सेकेंड लेफ्ट है बी के, ठीक है। डी सेकेंड लेफ्ट है बी के। केंद्र की तरफ देख रहे हैं तो बी यहाँ पे है, तो बी का सेकेंड लेफ्ट क्या हो जाएगा, ये राइट साइड, ये लेफ्ट साइड, ठीक है। आप अपने आप को यहाँ पे रख के देख सकते हैं, आपका राइट साइड इधर आएगा, आपका लेफ्ट साइड इधर आएगा, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। तो बी के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ जाएगा, डी आ जाएगा, ठीक है। बी के सेकेंड लेफ्ट पे कौन आ गया, डी आ गया। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है वो, डी बी के सेकेंड लेफ्ट पे डी है, ठीक है, ये हम लिख लिए। ये मैंने समझाने के लिए आप लोग को यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन लिखी थी और आप लोगों को एग्जाम में ये लिखने की ज़रूरत नहीं, जहाँ पे भी लेफ्ट राइट दिखा वहाँ से हम क्वेश्चन को स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है आगे, अभी क्या बोल रहा है, हु सीट्स, मतलब किसकी बात हो रही, हु बी की बात हो रही, क्योंकि हु किसके पहले, हु के पहले क्या लिखा हुआ है, बी, ठीक है। तो who sits opposite to A, B क्या है, अपोजिट है किसके, ए की, ठीक है। ये भी लिख लेती हूँ, इसको भी मुझे एडिशनल इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी अगर इन, इन तीनों से रिलेटेड अगर कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी हुई होगी तो हम उसको यहाँ पे लिखते जाएंगे, ठीक है। और एग्जाम में आप ऐसे ही लिख के रखना यहाँ पे साइड पे, ताकि आपको बार बार क्वेश्चन की तरफ जाने की ज़रूरत ना पड़े। आप बार बार क्वेश्चन पे जाते हैं तो आपका दिमाग क्या हो जाएगा, हौच पौच हो जाएगा कि मैं कौन सी लाइन पे हूँ, कौन सी क्वेश्चन छूट गई है मेरी, कौन सी लाइन छूट गई है, कौन सा लाइन अभी मैंने नहीं पढ़ा है, कौन सी लाइन पर मैं पहुँचा था, ठीक है। ये सब प्रॉब्लम आ सकती है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट एडिशनल इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे लिखते जाएंगे ताकि जो भी बात रहे हम डायरेक्ट यहीं से देख लें, ठीक है। इससे हमारा टाइम भी बहुत सेव हो जाता है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है ये, यहाँ तक ही समझ में आई। अभी क्या बोल रहा है, F is not a female. अच्छा, एफ फीमेल नहीं है तो एफ क्या हो जाएगा, मेल मेंबर हो जाएगा, ठीक है। एफ क्या हो गया, मेल मेंबर हो गया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and neighbour of A. F क्या है, नेबर है किसका, ए का। तो एफ या तो यहाँ पे आ जाएगा या तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। और क्या बोल रहा है, सी इज़ अ फीमेल, ठीक है। सी क्या है, एक फीमेल है। क्या बोल रहा था, F is not a female, ठीक है। एफ क्या है, फीमेल नहीं है, तो एफ क्या है, मेल है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, and neighbour of A, A का नेबर है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, दो एफ निकल के आए, दोनों एफ के लिए मैं क्या करूँगी, एक और डायग्राम बना लूँगी। एक एफ यहाँ पे फिक्स हो चुका है, दूसरे एफ को हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे, ठीक है। ये ए था, ये बी था, ये क्या था, डी था, ठीक है। ये ए एफ हट गया। अब क्या बोल रहा था, एफ फीमेल मेल है तो एफ मेल है तो ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ठीक है। और एफ अगर मेल है तो ये क्या रहेगा, ये, ठीक है। एफ अगर मेल है तो ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ये मेल, ये फीमेल, ठीक है। इतना पता चल गया हमें। और क्या बोल रहा है ये, ये बोल रहा है और नेबर है ए का, यहाँ तक हो गया। C is a female, female के लिए यहाँ पे कौन कौन सी जगह बची है, एक दो तीन हो चुका है। सी के लिए यहाँ पे बची है, ठीक है। और इस वाले डायग्राम में सी के लिए कहाँ पे जगह बची हुई है, यहाँ पे बची है, ठीक है। सी समझ में आ रहा है इतना क्या बोल रहा है, सी क्या है, फीमेल है, तो सी को हमने फीमेल पे एक ही जगह बची थी, वहाँ पे हमने क्या किया, इसको फिक्स कर दिया है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, not the neighbour of H, किसकी बात हो रही है, सी की बात हो रही है। सी क्या है, नेबर नहीं है एच का और एफ का, तो सी तो यहाँ पे एफ का नेबर आ चुका है, मतलब ये डायग्राम क्या हो गया मेरा, गलत हो गया, ठीक है। ये डायग्राम क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। ये डायग्राम बनेगा क्या, नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि इसमें सी क्या है, एफ का नेबर आ गया था, ठीक है। जबकि हमें क्या चाहिए, सी एफ का नेबर नहीं चाहिए। ये बातें समझ में आ गई होगी, ठीक है। एक डायग्राम कैसे कैंसिल हुआ मेरा, क्योंकि सी क्या है, एफ की नेबर नहीं है, ठीक है। एच और एफ की नेबर नहीं है, मतलब एच ना, अब देखो अब इस डायग्राम से क्या निकल के आ जाएगा, सी किसकी नेबर नहीं है, सी नेबर नहीं है किसकी, एच की और एफ की। एफ तो ये रहा, तो सी नेबर है क्या, नहीं। अब एच की भी नहीं आएगी, तो एच के लिए कितनी जगह बची, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। यहाँ और यहाँ पे तो आ ही नहीं सकता क्योंकि सी क्या है, नेबर नहीं है एच का, तो एच कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। एच यहाँ पे आ जाएगा। अब बचे कौन कौन, ए हो गया है, बी हो गया है, सी हो गया है, डी हो गया, ई ई बचा है, ई एफ, एफ हो गया है, जी बचा है, ठीक है, और एच भी हो चुका है, ई और जी बचे हुए हैं। अब आगे पढ़ते हैं, इनसे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दी होगी, ठीक है। क्या लिखा, G sit second to the H, H ये रहा, एच के सेकंड पे कौन है, जी, तो यहाँ पे कौन बचा, ई, ठीक है। इससे समझ में आ गया ये कैसे आया, ठीक है। हमारा दो डायग्राम मिला था हमें, ये क्या हमारा फिक्स वाला फाइनल वाला हमें क्या हो गया, मिल गया, ठीक है। फीमेल मेल पता चल गया, हम के हमने क्या किया, सेंटर की तरफ करके इसको अरेंज कर लिया, ठीक है। ये समझ में आया, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों ने जो सॉल्व किया होगा उसका भी आंसर यही आया होगा, ठीक है। हमने क्या किया, दो डायग्राम मिले थे हमें, ठीक है। एफ और एफ हमने अरेंज किया था, दो एफ हमने क्या किए थे, अरेंज किए थे, ठीक है। एक एफ क्या आ गया था, सी का नेबर आ गया था, जिसकी वजह से ये कैंसिल हो गया था डायग्राम, और ये वाला हमारा क्या किया था, फॉलो कर गया था, ठीक है। हमारा अरेंज हो चुका था। उम्मीद करती हूँ कि ये आप लोगों को समझ आया होगा। अब चलते हम आज के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब चलते हैं हम आज के क्वेश्चन की तरफ। आज का क्वेश्चन ये रहा, ठीक है, हिंदी पे रहा, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, ठीक है।
स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अब चलते हैं हम इंग्लिश की तरफ, ठीक है। इंग्लिश पे ये रहा, क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन में, eight friends Priya, Neha, Aastha, Daisy, Jack, Sam, Chintu, Mintu, ठीक है। हम नाम के हिसाब से कभी भी नहीं जाते, ये मैंने ब्लड रिलेशन में आपको पढ़ाया था कि प्रिया लिखा है तो वो लड़की होगी, ठीक है, डेजी लिखा है तो वो लड़की होगी, हो सकता है कि कोई लड़की हो, हो सकता है कि कोई लड़का हो, ठीक है। हम नाम के हिसाब से नहीं जाएंगे, ठीक है। मैंने क्या क्या लिख लिया, Priya, Neha, Aastha, Daisy, Jack, Sam, Chintu और मिंटू। जब तक हमें किसी का जेंडर डिफाइन नहीं होगा तब तक हम कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, sitting around a circular table, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इनको सर्कुलर टेबल में बैठा देंगे, ये रहा। अब क्या बोल रहा है, फेसिंग आउटसाइड। अब कहाँ है उनका फेस, बाहर की तरफ है, ठीक है। हमें ये पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि फेस सेंटर है कि आउटसाइड है, ठीक है। जब तक हमें इसका पता नहीं रहेगा तब तक हम लेफ़्ट और राइट नहीं बता सकते हैं, ठीक है। तो जिसका हमें पता रहता है हम वैसे ही सॉल्व करते हैं। फेसिंग आउटसाइड है, अगर मैंने फेसिंग इनसाइड ले लिया तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, गलत आ जाएगा, ठीक है। हमें आउटसाइड फेस करके बैठाना है, मैंने बैठा दिया आउटसाइड फेस करके, ठीक है। और क्या बोल रहा है अब ये, there are four male members in a group, ठीक है। यहाँ पे चार क्या हैं, पुरुष सदस्य हैं, तो जब चार पुरुष हैं तो चार डेफिनेटली क्या हो जाएंगी, फीमेल हो जाएंगी, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, Priya is only a female. यहाँ पे अब हम बोल सकते हैं कि एक मेल है तो उसके बाद फीमेल ही आएगी फिर मेल ही आएगा, नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते, क्योंकि यहाँ पे इसने ये नहीं बताया हमें कि ये क्या है, ल-, मतलब मेल मेंबर के बाजू पे कोई फीमेल है या मेल मेंबर मेल मेंबर का पड़ोसी नहीं है, ऐसा कुछ भी इसने नहीं बताया, ठीक है। नेबर वाला इसने बोला है क्या कि फीमेल फीमेल की नेबर नहीं है, मेल मेल का नेबर नहीं है, नहीं बोला है। मतलब हम क्या करेंगे, इसे नहीं बता सकते कुछ भी, ठीक है। बस इतना पता है मुझे कि चार फीमेल है और चार मेल हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, Priya is only a female, मतलब प्रिया का जेंडर क्या पता चल गया मुझे, प्रिया क्या है, फीमेल है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, who is not the neighbour of a female member, मतलब प्रिया ही केवल ऐसी महिला है जो इसके बाजू पे कोई महिला नहीं बैठ सकती, ठीक है। तो बाजू में कौन बैठेगा, जब महिला नहीं है तो कोई पुरुष बैठेगा, मतलब कोई मेल मेंबर बैठेगा, ठीक है। प्रिया फीमेल है, इसके बाजू पे कोई मेल मेंबर है, ठीक है। और बाकी किसी भी कोई भी ऐसी महिला नहीं आएंगी जिनके बाजू पे क्या हो, दोनों साइड पे क्या हो, कोई मेल मेंबर हो, ठीक है। एक साइड पे तो हो सकता है पर बाजू पे नहीं होगा, ठीक है। ये पता चल गया मुझे बिल्कुल। अब क्या करूँगी मैं, अब आगे क्या बोल रहा है, Sam sit second to the Daisy. Sam क्या है, अब इस इंफॉर्मेशन को हम लिख लेंगे। क्यों लिख लेंगे, क्योंकि हम इसमें लेफ्ट और राइट नहीं बताया तो हम अपने इस डायग्राम को स्टार्ट नहीं कर सकते इनको बैठाना, ठीक है। तो मैंने लिख लिया सैम, सैम क्या है, सेकंड है डेजी के, ठीक है। And opposite to female member. अब किसकी बात हो रही, सैम है, डेजी और एंड लिखा हुआ है, एंड जाएगा सैम के लिए, ठीक है। क्या बोल रहा है, सैम क्या है, अपोजिट है फीमेल मेंबर के, ठीक है। मैंने लिख लिया सैम अपोजिट है फीमेल के, ठीक है। इतनी बातें आई यहाँ तक की समझ में। अभी क्या बोल रहे हैं, Mintu and Aastha both are male member, ठीक है। अब मिंटू और आस्था दोनों का मुझे पता चल गया, ये दोनों क्या है, मेल मेंबर है। अब ऐसा नहीं कहना कि आस्था है तो आस्था तो लड़की होगी, ठीक है। हमें क्या सिर्फ ये एक क्या दिया है, पहचान के रूप में दिया हुआ है नाम, ठीक है। हमें क्या करना है, कुछ भी जैसा जैसा क्वेश्चन में लिखता जाएगा हम वैसा वैसा करते जाएंगे, ठीक है। हमें नाम से मतलब नहीं है। आस्था और मिंटू मेल मेंबर हो गए, ठीक है। And opposite to each other, मतलब ये क्या है, एक दूसरे के विपरीत बैठे। एम के अपोजिट पे कौन है, ए है, ठीक है। और क्या बोल रहा है ये, और बोल रहा है ये but both are not the neighbour of Priya, मतलब किसकी बात हो रही है, मिंटू और आस्था क्या है, नेबर नहीं है किसके, प्रिया के, ठीक है, मैंने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, Jack sit second left of Sam. अब मैं यहाँ से स्टार्ट कर सकती हूँ, बिल्कुल कर सकती हूँ। क्या लिखा हुआ है, जैक क्या है, सेकंड लेफ्ट है सैम के, मतलब सैम अगर यहाँ पे आ गया तो उसके लेफ्ट साइड पे एक बंदा, ये दूसरे बंदे पे कौन आ जाएगा, जे आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक का हमने लिख लिया। और क्या पता है मुझे, अब आगे की इन्फॉर्मेशन लिख लेते हैं, फिर हम क्या करेंगे, स्टार्ट कर देंगे। Who is a male member, मतलब किसकी बात हो रही है, सैम की। सैम क्या है, एक मेल मेंबर है, ठीक है, हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, Mintu and Neha are not the neighbour of Jack, ठीक है, मिंटू और नेहा नेबर नहीं है जैक की, ठीक है, मिंटू और नेहा नेबर नहीं है जैक के। अब क्या बोल रहा है, but Mintu is neighbour of Neha, मतलब मिंटू क्या है, मिंटू और नेहा जैक के नेबर नहीं है, पर मिंटू किसका नेबर है, नेहा का, ठीक है। यहाँ तक का समझ में आया। अब इससे हम क्या करते हैं, लिखना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से लिख गया डेजी के सेकंड पे सैम है, ठीक है, तो डेजी यहाँ पे आ सकती है क्या, बिल्कुल नहीं, यहाँ तो जे बैठा है, तो डेजी कहाँ जाएगा, यहाँ तक कि उसके सेकंड पे कौन आ गया, सैम आ गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सैम अपोजिट है किसके, फीमेल मेंबर के, ये भी हो गया, ठीक है। अब क्या लिख सकती हूँ मैं, पी लिख सकती हूँ क्या, कहाँ पे, नहीं, पी यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, मुझे पता है क्या कहाँ पे आएगा, नहीं पता। अब क्या बोल रहा है, ये दोनों इन्फॉर्मेशन हो गई। एम ए मेल मेंबर है, बता सकती हूँ कहाँ पे आएंगे, नहीं। एम अपोजिट है ए के, बता सकती हूँ क्या, नहीं। ये दोनों या तो इधर आ जाएंगे या तो इधर आ जाएंगे, पर हमें पता है क्या, नहीं, तो हम कुछ भी बोल सकते हैं क्या, नहीं। अब क्या क्या निकालूंगी मैं, एम नेबर है एन का, और एम और ए नेबर नहीं है पी के, एम और एन नेबर नहीं है जे के। हाँ, अब एक इन्फॉर्मेशन मैं निकाल सकती हूँ, एम एन नेबर नहीं है जे के, मतलब एम एन यहाँ यहाँ तो आएंगे नहीं, कहाँ आ सकते हैं, एम और एन यहाँ आ सकते हैं, एम और एन यहाँ आ सकते हैं, एम यहाँ पे आएगा क्या, एम और एन यहाँ, ठीक है, एम तो आएगा नहीं यहाँ, तो यहाँ क्या आ सकता है, केवल एन आ सकता है। क्यों नहीं आएगा एम यहाँ पे, क्योंकि एम क्या है, अपोजिट है ए के, तो यहाँ पे अगर मैं एम ले लूँगी तो एम किसके अपोजिट हो जाएगा, एस के, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, ये तो आ गया समझ में। अब क्या बोल रहा है, एम नेबर है एन का, अब एम एन एक साथ यहाँ पे आ सकते हैं क्या कहीं पे, आजू बाजू पे तो एस डी है, मतलब ये वाला भी नहीं आएगा, ठीक है। और यहाँ पे जब एन फिक्स है तो यहाँ पे कौन फिक्स हो जाएगा, एम फिक्स हो जाएगा, ठीक है।
क्या पता चला हमें, यहाँ पे एम आ गया, यहाँ पे एन आ गया, ठीक है। ये क्या है, एक फीमेल मेंबर है, ठीक है। एम नेबर है एन का, बिल्कुल एम नेबर आ गया एन का। एम और एन नेबर नहीं है जे के, बिल्कुल नहीं आया, ठीक है। अब एम और ए नेबर नहीं है पी की, एम, एम का अपोजिट कौन था, ए था, मैंने लिख लिया एम का अपोजिट ए था, और दोनों क्या है, मेल मेंबर है, ठीक है, दोनों क्या है, मेल मेंबर है। और क्या बोल रहा है, एम और ए नेबर नहीं है पी के, ए के तो इधर नेबर आएगा ही नहीं, और एम भी, एम का भी नेबर नहीं आएगा पी, ठीक है। इतना तो समझ आ गया। अब क्या चलेगा, ये इन्फॉर्मेशन हो गई हमारी। अब क्या करते हैं हम, यहाँ तक का हमारा फिक्स हो चुका है, ठीक है। ये भी हो गया हमारा एम और ए अपोजिट है, एम और ए क्या है, मेल मेंबर है, ठीक है। अब पी के बाजू पे ये क्या थी हमारी, सैम के अपोजिट कौन है, फीमेल है। तो अगर मैं पी यहाँ पे लिख लूँ, पी के लिए दो ही जगह बची, या तो यहाँ जाएगा या तो यहाँ जाएगा, ठीक है, दो ही जगह आ सकता है। तो पी, अगर मैं पी को यहाँ पे लिख लूँगी, पी अगर फीमेल मेंबर है तो इसके बाजू पे मेल आना चाहिए, आएगा क्या, नहीं। तो फीमेल पी कहाँ पे आ जाएगा, पी के लिए एक जगह कौन सी बची, ये वाली, ठीक है। पी क्या है, फीमेल है, इसके आजू बाजू पे मेल है, मतलब एस मेल आ गया, तो डी का जेंडर क्या पता चल गया, मेल, ठीक है। पी हो चुका है, एन हो चुका है, ए हो चुका है, डी हो चुका है, जे हो चुका है, एस हो चुका है, सी नहीं हुआ तो यहाँ पे कौन आ गया, सी आ गया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, यहाँ तक का हमारा क्या हो गया, निकल गया। अब क्या बोल रहा है, ये भी हो गया, पी के आजू बाजू मेल मेंबर थे, ठीक है भैया, ये भी मेल मेंबर आ गए, ये भी हो चुका है, ये भी हो चुका है, ठीक है। एम और ए भी मेल मेंबर है, ये भी हो चुका है। तो अब मुझे जेंडर पता नहीं, तो मैं जेंडर कैसे पता करूँगी, चार मेल मेंबर थे, एक दो तीन चार हो गए, तो बाकी बचे चार क्या रहेंगी, फीमेल। तो एक फीमेल हो चुकी, दो फीमेल, तो ये दोनों भी क्या हो गई, फीमेल हो गई, ठीक है। हमारा क्या हो गया, डायग्राम कंप्लीट हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन से हमारा क्वेश्चन क्या हो गया, पूरा सॉल्व हो गया। इसमें मेन लॉजिक कहाँ पे पकड़ना था हमें, एम और एन नेबर हैं और क्या है, एम और एन नेबर नहीं है प्रिया की। इन दोनों इन्फॉर्मेशन से हमें क्या हुआ, क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। तो यही ट्रिक रहती है, हमें इसी को ही पकड़ना रहता है कि किससे हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आपको क्वेश्चन में एक से दो लाइन ऐसी ज़रूर मिलेगी जिसकी वजह से पूरा क्वेश्चन सॉल्व होने पे टिका होगा, और हमें क्या रहता है, वही लाइन को हमें समझना होता है, ठीक है। Sitting arrangement और Puzzle में सिर्फ यही रहता है, ठीक है। आज हमने क्या पढ़ लिया, आउटसाइड का भी, ठीक है। आउटसाइड और इनसाइड में क्या डिफरेंस देखा हमने, सिर्फ क्या रहता है, फेसिंग का डिफरेंस रहता है, बाकी दोनों सेम रहते हैं। तो अब मैं उम्मीद करती हूँ कि इनसाइड और आउटसाइड से जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप उसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, इनसाइड और आउटसाइड का मिक्सचर पढ़ेंगे, ठीक है। ये हम कल सॉल्व करना सीखेंगे, ठीक है। अगर आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। हम इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। Sitting arrangement और Puzzle को मैं आप लोगों को सॉल्व करना बिल्कुल सिखा दूँगी, ठीक है। एक एक करके हम सारे जितने भी इसके टॉपिक होते हैं, जितने भी इसमें box, floor, flat, day, month जो भी रहता है, हम सब कुछ एक एक करके सॉल्व करना सीख लेंगे, ठीक है। तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.